आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार अगर बात हम उनकी पहचान की करें तो किसी एक शब्द में या फिर कोई एक नाम एक टैग लाइन उनकी लिए देना छोटा हो जाएगा क्योंकि इतनी सी काम उम्र में उन्होंने जो बहुत बड़ी उपलब दिया हासिल की है बिसिकली अगर देखा जाए तो हैपिनेस कोच, बिजनस कोच, सिक्षावेट के लेखर के साथ साथ एक वो समाज सेवी है और ऐसे समाज से लिए कि समाज की धारड़ा, समाज की मेंटालिटी है उसको बदल कर इस समाज को बेहतर करने की पूरी कोशिश वह चोटी से उर्मे करने है तो हम आपकी मुलाकाइब दॉक्टर हुवेक ताउड़ी से कराएंगे जो बेहदी एक अलग परस्नालिटी है, एक अलग शक्सियत है जो मैंने बिजनस का सफर किया है और मैंने मेरा मैं शिक्षाविद मेरे रूप में सरदार भगर सिंग कॉलेज का वाइस चेर्मेन रहा और भी बहुत समाजिक संगठनों में रहा, धार्मिक संगठनों में रहा परनतों शुरू से ही मेरा उद्देश था कि एक तैस समय सीमा में, उम्र की एक तैस समय सीमा पर मैं एक तरीका का बिजनस रिटार्मेंट ले लूँगा और अपने सभी चीजों को समाज के प्रतिसमर्पित करकर आगे बढ़ूँगा आप एक अभियान चला रहे हैं, चलो जाने रामराज, यह अभियान क्या है, और कहां से आपको प्रेड़ना भी लिए, देखे वैसे मैं, मेरे ईष्ट श्री हनुमान जी महराज है, मैं हनुमान जी का भगत हूँ, और इस अभियान की बात करें तो यह रामराज किसी धर्म से जुड़ा हुआ अभियान नहीं है, यह अभियान है नैतिक्ता का, यह अभियान है मुल्यों का, यह अभियान है हमारी जो सनातनी परंपराएं हैं, जिसके कारण हमारे इस देश को, हमारे इस राष्ट को एक पहचान मिलती है, उस संस्कृती को जागरत करने का, अगर हम द दीन ना हो, जहां पर किसी प्रकार का भेदभाव ना हो, जहां पर सब एक ऐसे समाज की संगटना में रहते हो, जहां पर सब एक समाज वहवार और आच्रण करें, तो मेरे कहाल से ये रामराज्य तो प्रत्यक युग का सबसे उत्तम राज्य होना चाहिए और अगर आज इसकी कलपना, परिकलपना हम कर रहे हैं, तो ये किसी धर्वशेष रिया किसी पार्टी वीशेष की परिकलपना नहीं, वलकि ये तो हम सब की परिकलपना होनी चाहिए. वह खाएं कि अभारत्य पार्ट कि आजरी के जिसे के आप राज निती पर रही है तो आज के वक्राइग से पढ़िने कि आपके आपके अभ्याद से जोड़ रहे हूं कि अहीं पहले तो हमको यह समझना पड़ेगा कि राजनीती क्या है? और अन नीतियों को लागो करने का जिसका कारिय होता है वो राजनेता होते है या वो आज की युग में पार्टी कहनेゃ या सरकार कहने तो हाँ अगर राम का नाम राम किसी धर्म विशेश के का व्यक्तित तो नहीं है मर्यादा पुर्शिरुत्म राम ने एक ऐसा आचरण समाज के सामने रखा है जहाँ पर एक राष्ट की परकल्पना जिसके राष्ट देव राम हो जहां पर ऐसी परकल्पना की जाये जहां पर एक ऐसे राश्ट के राजा की परकल्पना की जाये जो शो को समान रूप से देखता हूँ कि आगे चल रही है तो मेरी ख्यास से यह तो सभी पार्टियों को करना चाहिए क्योंकि एक सुचारू सम्रत सुसंस्कृत राष्ट की परकल्पना अगर कोई पार्टी कर रही है तो यह तो हम सब के हिट की बात है लेकिन इसको जिस तरह से धार्म से जोड़ा जा रहा है कहीने कहें आप एक अच्छा अभियान चला रहे है लोगों को यह बता रहे है कि रामराज यह नहीं है कि सब भगवान की पूजा करना रामराज यह है कि उनके आचरन को अपनाना लेकिन जिस तरह से लोग लागातार इस अभियान को भी भगवान से जोड के ना जोड के राजनीती से जोड दे रहे हैं, उनकी लिए क्या संदेश देना चाहेंगों, किस तरह से बताएंगे कि मैं रामराज को किस तरह से जनता के बीच में रखना हूँ? पहले तो मैं आपको बता दूँ कि अभियान क्या है इस अभियान के अंतरगत मेरा जो अपना मूल तत्व है जिसको लेके मेरे मन में ये परिकलपना आई इस अभियान को प्रारंब करने की तो उशुरुवात होती है सुभेरे के अख़बार से जब हम सुभेरे का अगबार कोलते हैं तो हमें किस प्रकार के समचार देखने को मिलते हैं एक बार इस पे गौर करिए आप चुकी खुद न्यूस जगत से हैं आप तो खुद जितने भी समचार होते हैं उनका विशलेशन करते हैं तो आप निश्चित रूप से जानते होंगे कि समाज की जो बुराईया हैं वो कहां से प्रारंब हो रही आप निश्चित रूप अभी हाल में ही एक घटना होई थी जिसमें एक 16 साल के बच्चे ने अपनी मा को निर्मम रूप से मार दिया था अकसर ऐसी घटनाएं समचार में आती रहती है तो इन घटनाओं को देख के आपको क्या लगता है हाँ, ओ, क्या हुआ, कितना गलत हुआ बस ये टिपड़ी करके हम लोग शान्त बैठ जाते है क्या ये टिपड़ी ही काफी है क्या ये आवशक्ता नहीं है कि समाज के उस पहलू को समझना क्या ये आवशक्ता नहीं है कि समाज के उन कुरूतियों को जानना कि जिस कारण ये मनोदशा उत्पन हो रही आपको मैं बता दूँ अगर आप आज किसी अच्छे साकेट्रिक डॉक्टर से बात करेंगे तो वो बताएगा कि हमारे पास आने वाले जो लोग हैं उनकी उम्र 30 से 45 वर्श के ज़ादा है, सबसे अधिक है ऐसा क्यों? वो उम्र जिसमें संपून उर्जा के साथ आदमी कारे करता है वो उम्र जिसमें संपून मनोयोग के साथ वो किसी गती या किसी दिशा की और बढ़ता है वो उम्र जिसमें एक राष्ट को सम्रद करने की, सशक्त करने की शमता है उस उम्र में अवसाद कैसा? अवसाद का कारण है हमारा समाजिक परिद्रश्य समाज किसे बना परिवार से परिवार में सबसे मूल घटक हम है आज उस परिवार में जो संस्कृति का नाश हो रहा है आज हम पास्चात सब्वता की और जो भाग रहे बाहर के लोग हमारी संस्कृति को अपना रहें और हम अपनी संस्कृति को छोड़के बाहर की संस्कृति को अपना रहें आज आवशक्ता है उस संस्कृति को जानने की परिवार में उस मूलतत्य को पहचानने की अपने परिवार में समवाद को बढ़ाने की और समवाद भी कैसा समवाद स्वस्थ समवाद के रूप में हम केवल आरोप और आलोचना में घिर चुके हैं अगर हम परिवार की बात करें तो परिवार में अगर हम बैठते हैं तो केवल एक दूसरे के पर आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं अगर हम परिवार में बैठते हैं, तो केवल एक दूसरे की आलूचना करते हैं, तो हम ऐसे में क्या पाएंगे परिवार से, परिवार की उर्जाश थमाप्त होगी, हम कोई भी सनातनी संस्कृती से संबद कोई बात नहीं करते, हम किसी भी अपनी ऐसी वस्तूओं की विशय म में हो, तो हम उसका क्या प्रतिफल पाएंगे, तो उस संस्कृती को, उस सब्यता को, समाज के सबसे छोटे घटक, परिवार के अंदर जागरत करने का अभियान रामराज्य है, ये अभियान न धर्म का है, न राजनीती का है, ये समाज का अभियान है, इस अभियान के परिचर्चा करना किवल एक विक्ति से नहीं उस परिवार के समझ सदस्यों से इसमें हम जितने भी RWA's हैं Resident Welfare Associations हैं उनसे संपर कर रहे हैं उनके माध्यम से वहां जितनी लोग रह रहे हैं उनके साथ चर्चा करते हैं प्लस हम जिस जिस संस्थाओं से जुड़े हैं वहां पर जो भी कारक्रम होते हैं उसमें बाद के दस मिनट हम इसी संस्कृति इसी सब्यता के विशय में परिचर्चा करते हैं और अपनी जो मूल संस्कृती हैं, जो मूल धारणा है हमारे भारत की, हमारे राष्ट का जो मूल चिंतन है, उसको जागरत करने का प्रयास करते हैं. जिस तरह से अपने परिभाशा ही अलग हैं, आज के वक्त में अगर युवा और आपने बताना कि 30 से 45 की उमर में जो लोग हैं, वो जादा साइक रेक्टरस के पास जारत जबकि इस उमर में सबसे जादा उर्जा होती हैं, तो हमारे जो युवा हैं, वो स्पेस के नाम पे प से इसकी प्रॉब्लम, और यह है तो आप अपने अभियान के ताहद इसको किस तरह से मैनेज करने की और लोगों को एक ऐसी मानसिक्ता, लोगों में भरने की कोशिश करते हैं, कि नई, फैमिली सब कुछ है, रामराज यह है कि सब एक साथ रहो और मिल चूल के रहो, प्रश और ना वो माबाब दोशी, बलकि अगर मूल रूप से देखा जा तो इस तीनों बराबर रूप से इस समस्या के दोशी है, क्यों? आज कल हम जिस यूग में जी रहें, उस यूग में ये तीन घटक जो आपने बताएं, ये तीनों एक दूसरे को जानना और समझना नहीं च चाहते हैं, तो हमें उसके लेविल पर आना पड़ेगा, इसको हम थोड़ा धर्म से जोड़ते हैं, अवतार किसे कहते हैं, अवतरन किसे कहते हैं, इश्वर अवतरित होते हैं, कहा जाता है कि इश्वर का अवतरन होता है, अवतरित मतलब अपनी अवस्था से नीचे आना, तो जब अगर हम किसी की बात को मूल रूप से समझना चाहते हैं तो हमको भी अवतरण करना पड़ेगा उसकी बात को समझने के लिए यानि मूल रूप से हमें उसके दिमाग में जो चल रही मांसिक द्वंध है उसको समझ के बात करना मात्र किवल इस चीज से इसका समधान नहीं संभव है कि हम अपनी बात उसको कह दे समधान तब संभव होगा जब हम उसकी बात भी समझें और एक सेतुबंद का काम करें वह सेतुबंद जो उसकी विचार और हमारे विचार के बीच का जिससे हम भी कुछ आगे बढ़ें वह भी कुछ हमको समझें जब दो लोग एक रूसरे को समझेंगे तभी परिवार में यह जो प्रथक वाद जनम ले रहा है यह समापत हो पाएगा रामराज में अगर आप प्रटवारे में तो हत्याएं हो जाती है और वो रामराज की परिकल्पना जहां पर एक भाई जो बनवास चला गया हो दूसरा भाई उसके चड़ पादुकाओं को प्रतीक चिन्नी के रूप में सिंधासन पर राज्य करता हो अगर इस राज्य की हम परिकल्पना कर रहे है अपने समाज को सम्रद करने के लिए अपने राष्ट को सम्रद करने के लिए तो मेरे विशय में मेरे हिसाब से ये कतय किसी धर्म का विशय नहीं है ये तो हमारी सुसंब संस्कृती का परिचायक है तो इसलिए रामराज को जानने के लिए सबसे आवश्य के खुद को जान और तब उस से तुबंद का काम करिए, ताकि हम सब एक समान रूप से अपने परिवार को आगे बढ़ें, जब परिवार बढ़ेगा, तो ही समाज बढ़ेगा, और जब समाज बढ़ेगा, तो राष्ट्र बढ़ेगा। देश हित्में समर्पित, क्योंकि देश में तमाम ते रखी कॉंट्रोवर्सी अभी आपने सुनी होगी, कि जब अग्मी वीरियोज ना आई, तो किस तरह से युवा सड़कों पर उतर है, देश की बात हो रही थी, अट लास्ट युवा को समझ में आया कि देश हित्में ही हम आपकी में अपने देश के लिए काम कुरूदेश इत्ली कहां से इंस्परीशन मिली आपको? कि देखें, मैं तो यह कहूंगा कि मैं संपोन रूप से मानसिक रूप से कर्म के सुरूप में और चिंतन के सुरूप में अपने इष्ट जो हमारे श्री हनुमान जी महराज हैं उनको समर्पित हूँ और उनसे ही प्रत्यक पल प्रत्यक पग परिड़ा लेता है इसलिए आपको हनुमान भक्त क्या मैं तो सेवक के शेणी में आता हूँ और श्री हनुमान जी महराज को अगर आप देखें तो पाएंगे कि उनका जो सेलफलेसनेस थी जो श्री हनुमान जी महराज का अप्रतिम समर्पन था प्रभू श्री राम के प्रति वो अब देखने को नहीं मिलता है किसी के, आपके स्वेन के अदर अपने काम के लिए नहीं मिलता है, जब श्री हनमार जी महाराज संपूर्ण कारे को निपका के, सीता मा की खोज करके, लंका को जला के, रावण के प्रतेक, जो उनके जितने भी शस्त्रागार थे, सब को तह करके लोटे, इतना वड़ा काम है, तो अब इसमें आप, मैं आपको दो धारन देता हूँ, अगर आज के युग का कोई वेक्ति है कर रहा होगा, तो निश्चित रूप में सारे मीडिया चानल्स के, जो आपके माइक्स होते हैं, वो सब उसके फेस पे लगे होंगे, उसकी एक बड़ी सी न्यूज आर्टिकल निकलेगा, उसकी हेडिंग, और वो कहेगा कि हा मैंने किया, बड़ी मुझको मुझको ली लेकिन मैंने उस चीज को किया, वो सिर्फ अपना महिमा मंदन करेगा, लेकिन श्री हनुमान जी महराच, जब ये सब करके आए, तो उसके बाद जब उनकी बड़ाई की जा रही थी, तो उन्होंने सिर्फ एक लाइन में बात कही कि सो सबतव प्रताप रगराई, नात नकच मोरी प्रवताई, ये सब प्रभु श्री राम आपका प्रताप था, इसमें मेरी कोई भी प्रवताई नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, तो जब ह हम अपने देह से उपर उठके किसी भी कारिकों करते हैं, चाहिए वो समाजिक हो, चाहिए वो राष्ट्रहित का हो, चाहिए वो परिवार का हो, तो हमारे मन में किसी भी प्रतार का उस कार के प्रती आ सकती नहीं होती है, और जब आ सकती नहीं होगी, तो निश्चे भाव में भी यही रहता है जैसे आपने कहा कि इतना कुछ अगनिवीर के विशय में कहा कि लोग हमने हमारा समाज मैं फिर से बात कहना चाहता हूं कि हमारे समाज का नजरिया बदल चुका है हम हमारी जो दृष्टी है वो दृष्टी इतनी दूशित हो चुकी है कि हमें सिर् और बढ़े हम किसी को भी देखेंगे तो शायद उसमें पांच बिन्दू अच्छे हों लेकिन हमें मात उसमें जो एक बिन्दू गलत दिख रहा होगा हम उसको ही पकड़ पाएंगे क्योंकि हमारी मनोदशा वैसी बन चुकी है अभी एक आप बुक पढ़ियेगा पावर अफ सबकॉंशिस माइंड हमारी एक देह जो है इसके साथ साथ एक शरीर और है हम जो भी चिंतन करते हैं हम जो भी अपने विचार लाते हैं वो हमारे सबकॉंशिस माइंड में फीड हो जाता है और फिर हमारी पूरी बाड़ी उसी किसी व्यक्ति वस्तु इस्थान के प्रति अगर हम कोई विचारधारा बना लेते हैं तो हम उसी से ग्रसित रहते हैं और इसमें थोड़ा सा सहयोगी कह लेंगे मीडिया का भी रहा अगनीवीर को किस प्रकार से दिखाया गया मैं यह नहीं मैं किसी भी योजना का मैं किसी पार्टी का मैं किसी भी व्यक्ति का समर्थन या उसका वो नहीं कर रहा हुए रोग मेरा कहने का मतलब हमें अपना नजरिया बदलना पड़ेगा हमें अपने चिंतन के माध्यम से चीजों को देखना पड़ेगा हम क्यों दूसरे की नेतरों से देखते हैं एक बार हमें बुद्धी दी है हमें चिंतन का विशे दिया है तो हम उसके ओपर चिंतन करके क्यों नहीं करते और आज इसी नजरिये के वज़े जो समाज में जितना भी आप नकरात्मक चीजें फैल रही है ये केवल नजरिया जो हम अपनी दृष्टी से नहीं दूसरों के दृष्टी से जिसमें एक अंडर पॉब्लिकेशन है तीन पुस्तक है श्री हनवान जी महराज के अपर और पहली पुस्तक ये इसमें थोड़ी सी बहुत अच्छी बात बताना चाहूँगा कि मैं जब मैंने पहली पुस्तक लिखने की प्रेणा कहां से आई मैंने जीवन में सोचा था कि कभी एक पुस्तक लिख पाऊंगा तो मेरी पहली पुस्तक लिखने की प्रेणा आई कि मैंने जब 2008 में मैं और मेरे मित्र पगज सिंग बदौरिया जी ने दोनों लोग ने एक संस्थान खोला सरदार भगज सिंग कॉलेज और हम दोनों की जो शुद्धा थी कुशे हनवा कर तो उस संस्थान के ज़ outside कि जब चेर्मैन बननी की बात हुई तो इसी चर्चा हुई तो हम लोग डोनों ने सहसा कहा कि भई चेर्मेन तो हनुमान जी हो तो उस कॉलेज के चेर्मेन हम लोग के माराज को बनाया वहां मंदिर इस थापित कि या तो इस चीज के अपर काथ लंबी कहता है लेकिन बाद में श्री हरुमाणजी किरपा से इस कॉलेज को मानता मिली और आज 15 वश स्थान चल रहा है चेर्मन हनुमाण जी है श्री हरुमाण जी महराज हैं उनका असेंस फुल आफ़स है उनकी कार है उनकी मोहर है, उनकी फाइल्स है, सब कुछ है, मतलब एक चेर्मेन को जो पावर्स रहती है, वैसे ही उनकी सब चीज़े वहाँ पर हैं, तो जब यह हुआ तो मेरे पास अमेरिका से तो जब पूशचा जो इसकी चुरुवाद के चुछाओ लुशचा लगणा था, तो मेरे पास चॉछा अईया था, तो मेरे पास कॉल अच्छा था, तो अमेरिका से वहां की एक पत्रकार थी इंग्रिड नॉटन, उन्हों ने मुझसे इंटर्व्यू किया तो उन्हों ने पांसर दिया तो उन्होंने मेल लिखा कि आप क्यों नहीं इतना अच्छा आपने इसका विस्तार से बताया है क्यों इस पर बुक लिखते हैं तो मैंने सबसे पहली बुक लिखी वर्सिटाइल हनवान मल्टी डामेंशनल करेक्टरिस्टिक ऑफ लॉड हनवान जी जिसमें उस पुस्तक में हनवान जी के जितने कारे हैं उसको आज के MBA के फ्रेम में कैसे बठाया जा सकता है वो पूरा है उसी का फिर हिंदी रुपांतर लिखा प्रबंध कौशिलम उसके बाद सकलगुण निधानम श्री हनवान जी मेरी तीसरी पुस्तक थी फिर अभी करोन काल में मैंने अपनी चौथी पुस्तक लिखी जिसमें जो सबसे ज़्यादा चीज की कमी लोगों के बीच में हो गई थी खुशियां तो मेरी वो चौथी पुस्तक थी चाहत खुशियों की उसमें ये बताया गया कि हमारे आसपास ही हमारे अंदर ही हमारे बीतर ही खुशि होने जारी है आत्म चिंतन जीवन का अमृत ये पांच पुस्तक है आपने दर्सभू से भी कहना चाहूंडी कि ये सारी किताबे नाम से ही अलग है वारा सभी को पढ़ना भी चाहिए आपने पता है कि आपके कॉलेज के चेर्मान जो है भगवान श्री हनुमान जी है उस कॉल कि सबसे बड़ा यही दिखे थे कि बच्चे प्रिए आपने अंदर की विषय वस्तु थी या हमारी निजी भगती थी जिसका रड़ मैंने उनको चेर्में बनाया दूसरी बात संपूर कॉलेज में एक मंदिर है एक श्री हनुमान जी का कक्षय बाकि और किसी भी जगे पे कहीं श्री हनुमान जी का किसी प्रकार का चित्रा नहीं है कि जिससे लगे कि यहां पे धर्म विशेश के विशे में पढ़ाई होती है अब आपने दूसरा प्रश्ण किया बच्चे कैसे लेते हैं अगर आपको वास्टविक्ता में धार्मिक समरस्ता का उधारा देखना है कि हमाइस अंस्थान में सभी धर्मों के लोग एक सार एक स्थान पर मंदर बैठ के पूजा करते हैं और की टीचर्स डेवो जितने भी इस तरीके के फंक्ष्ण जोतेशी हनंवान जी की फोटो वो चाहे आप मुस्लिम समदाय का कहले इंदू समदाय का कहले इसे समदाय का क ये फोटो ले जाके सबसे पहले हन्मान जी की पूजा उनके ओपर माल्यारकवाण दीप प्रज्वलन करके किसी भी कार्ण करना करें अब यहाँ एक विश्या आता है कि कैसे ये सब चालो हुआ एक इस्थान जिसको विद्या का मंदर कहते हैं वहाँ पे किसी भी संस्कृति को बनाना बढ़ाना उसका संबर्धन करना यही कार्य होता है मैंनेजमेंट का और आज हमको सबको यही करना चाहिए यही मुल्तत्व हमारी परिवारों से प्रथक है आज हम बच्चों से कहते हैं अरे बच्चे सो रहें चलो पूजा में हमी लोग बैठके कर लेतें नहीं बच्चों को सबसे पहले पूजा इस थल पे लाकर पूजा करानी चाहिए वो किसी भी धर्म, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हिंदू धर्म है, जो भी धर्म है, उस धर्म की संस्कृति को follow करना आवश है, क्योंकि धर्म का मतलब ही है, धारण करने की विशयवस्तू, धर्म प्रदर्शन नहीं है, धर्म धारण करने के लिए है, और धर्म धारण करने से आपके अंदर सईयम आएगा आपके अंदर चिंतन आएगा आपके अंदर शाली निता आएगी आपके अंदर विवस्थित, आचरन आएगा जिसके माधयम से आप जीवन میں सफल होंगे तो धर्म का धारण और आपकी सफलता ये दूसरों एक दूसरे के पूरक्तत है लेकि लेकिन आज के वक्त में आपके देखा हुआ कि लोग धर्म को धारण करने के वज़ाएं प्रदर्शन कर रहे हैं और उस प्रदर्शन में ना जाने कितने महसुमों की जान जाएं मिलकुल, इसी इनी सब चीज़ों को समझाने का। इनी सब चीज़ों को बताने का तो अभिहान है चलो जाने राम राजी क्योंकि राम राज्य में जो भी परिकल्पनाएं थी वो… स्वान्ता सुखाय तो थी, अपने सुख के लिए तो थी परंतु प्रतेक कार में राष्ट का चिंतन था प्रतेक कार में राष्ट का संबंदन था और प्रतेक कार में राष्ट का हित था तो आज अगर इस परिकल्पना को बलवती किया जाएगा परिवार के माध्यम से वेक्टिकत माध्यम से समाज के माध्यम से निश्चित रूप स से राजनेतिक मात्यम से तो हम लामराज जी ला सकते हैं हमारे अभयान से लोग जुड़ते जा रहे हैं इसमें एक नंबर है जिसमें मिस्ट कॉल दे के आप इस अभयान से जुड़ सकते हैं और इस मिस्ट कॉल देने के बाद आपके पास एक छोटा सा फॉम आएगा आप गूगल पे सर्च करके भी इस एक अच्छी अभियान से जुड़ सकते हैं अभी विज्जा आप इसके डिटेल्स बता दे कि किस तरह के फॉर्म्स आते हैं और यह जो एक बहुत ही अच्छी अभियान है इससे हमारे युआ और हर वर्क के लोग जाता हूं कि इस अभिया कि माद्यम से आप अपने छेत्र में छोटी छोटी बैठ के करें उस बैठक में लिए गए चिंतन को परिवारों में बढ़ाएं अपने साथ साथ और महलों में बात करें चर्चा करें क्योंकि चिंतन की लहर सबसे तेज होती है जब हम इस चिंतन के माद्यम्स एक विचार क शक्ति सबसे बड़ी होती है, अगर वो विचार हम सब का मिल जाएगा, तो राश्ट जागरती के खार में आएगा, आप हम से संपर्ख कर सकते हैं, मिस्ट कॉल दे सकते हैं, मिस्ट कॉल के बाद आपके पास एक मैसेज पर फॉर्म आएगा, उस फॉर्म में चोटी सी डिटे मैं एक बाद और बता रहा हूं, मैंने इस कारक्रम के आयोजन के लिए जो फ्रेमवर्क बनाया है, उस फ्रेमवर्क में ये है कि ये कारक्रम एक घंटे का है, किसी को भी अपने छेत्र में, अपनी कॉलोनी में, अपने परिवार में कराना है, जहां पे 20-25 परिवार के सकें, हम सुसंब्रद हैं, हमाय पास पैसा है, तो हम लेविश नाष्टा रग दें, और फिर दूसरे देखें कि भीया उनके आँ गय थे, उन्होंने तो अभियान काया था, बड़ा खर्चा हुआ था, इसलिए इस अभियान का सबसे मोलतत्व है कि केवल पानी सर्व होगा और उसके बात इस अभियान में आपको रामराजी के विशे में, सभी बराबर से जोड सकें, क्योंकि हमारा काम सिर्फ जोड़ना है, और इस अभियान से जोड़के हम एक सुसब्र, सुसंस्कृत, राष्ट की परकल्पना करना चाहते हैं, तभी हम कहते हैं कि आईए, चलो जाने रामराजी क्योंकि इस रामराजी के माध्यम से ही हम सब सुकी हो सकते हैं, हम सब सम्रद्ध हो सकते हैं, इसमें सब का मतलब सब हैं, तभी का आगया है कि चलो जाने रामराजी को एक कोई ऐसा मेसेज जो हमारे चनल के माधियम से हमारे दर्शुकों के साथ साथ आप समाज को भी देना जाए सबके मन में एक ही भावना आए सर्वे भवन्त सुखिना सर्वे संत निरामया सर्वे बद्राणी परश्चंती मां कस्चित दुख बांगवीर हम जब तक इस वसुतायव कुट मुकम की भावना को अपने चिंतन में नहीं लाएंगे तब तक हम कुछ नहीं कर सकते अपना आश्ट को कैसे बलवान कर सकते हैं इस भावना को जिस दिल हम बढ़ा लेंगे हम सब रामराज को इस धरापन लेए अब कामारे चनल पर आने के लिए लोगों को रामराज क्या है बताने के लिए कहीं ने कि अभियान चलाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद पर उतर के दूसरे को मारे कितने मासूमों की जान गई तमाम तरह के प्रदर्शन में और इसी प्रदर्शन को दूर करने के लिए एकता पैदा करने के लिए और कहीं ने कहीं यह समझाने के लिए कि रामराज हमारे प्रदेश में हमारे देश में हमारे परिवार में किस तर आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार